हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब। एक बार फिर नई वीडियो के साथ आपके स्टेनो कोर्स को हम आगे बढ़ाते हैं और इसे कैसे आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा वो हम आपको साथ के साथ बताते रहेंगे। तो जैसा कि हमारी फर्स्ट क्लास में मैंने आपको अधोगामी व्यंजन सिखाए थे जो कंप्लीट हो चुके हैं। फिर इसके बाद सेकंड वीडियो में, सेकंड क्लास में आपको ऊर्ध्वगामी और आड़े अक्षर कंप्लीट बता चुका था। अब हमारी आगे की क्लास बढ़ेगी जो आज हमारी क्लास थर्ड है। तो आगे चलते हैं आपको और अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे और साथ के साथ ये को, स्टेनो कोर्स कंप्लीट सीखेंगे। तो मैंने जैसा आपको बताया था कि स्टेनो में सबसे ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है और I hope आपने पहली वीडियो और दूसरी वीडियो को देखते हुए अधोगामी और ऊर्ध्वगामी व्यंजनों का प्रैक्टिस अच्छे से कर लिए। तो मैं एक टेस्ट लूँगा सबसे पहले, जैसे कि हमारे इसमें मैंने आपको बताया था कि इतना अच्छे तरीके से व्यंजन आपको आने चाहिए तभी आप स्टेनो को सीख सकते हैं। जैसे मैंने आपको प्रैक्टिस करी थी, मैं फॉर एग्जांपल आपको टेस्ट लेता हूँ। जैसे बोलते हैं हमने हमने बोला रे, तो आपके दिमाग में जैसे मैंने बोला रे तो तुरंत आपकी रे बननी चाहिए। तो मैंने एक बोला रे तो एक रे ऐसे बनता है, नीचे से ऊपर एक रे ऐसे बनता है। मैंने बोला है, आपने है तुरंत बना दिया, ठीक है। मैंने बोला ले, तो आपने ले ऐसे बना दिया, ठीक है। मैंने बोला वे, तो मैंने बो, आपने वे ऐसे बना दिया। आपने मैंने बोला ये, तो आपने ये ऐसे बन, बता दिया, ठीक है। फिर इसके बाद कै, न, मैं, ये, ठीक है। आपको बोला मैंने कि आप तय बोल लिखिए, डे बोलिए, ढ बोलिए, स बोलिए, ठीक है। और आपको स अगर दूसरा बनाना है तो इस तरीके से बना दिया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपने भाई बहन या किसी भी जो ऐसा शख्स है जो आपको स्टेनो में हेल्प कर सकता है, उससे अपने दोस्त से आपको व्यंजनों का टेस्ट लेना है। आपको उससे व्यंजन मिक्स करके आपस में उससे बुलवाने हैं। आपको कोई भी व्यंजन इतने अच्छे तरीके से याद होना चाहिए कि आप कोई वो व्यंजन बोलता है, आप फटाक से आपकी पेंसिल चलनी चाहिए। सोचना नहीं है इसमें, अगर सोचेंगे तो स्पीड नहीं मेंटेन कर पाएंगे, तो आने हैं, ठीक है। फिर इसके बाद एक और काम करना है। फिर उसके बाद दूसरा कि जब आपने वो टेस्ट ले लिया, ठीक है, आपने वो टेस्ट दे दिया, जब आपने आउटलाइन बना दी, क्या की बना दी, न की बना दी, फिर इसके बाद उसको उसी के सामने ट्रांसलेट करना है। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये क्या लिखा था मुझे तो पता होना चाहिए ना, आपके पेरेंट्स को नहीं पता, आपके गार्जियंस को नहीं पता, मगर आपको तो पता होना चाहिए। मैंने ये लिखा था, नीचे से रेखा ली थी। देखिए च और रे में क्या डिफरेंस है, च थोड़ा सा ऊपर से उठ के बनता है, ये 60 डिग्री का बनता है, रे हमारा नीचे से थोड़ा सा झुक के बनता है, तो ये नीचे से बनता है, तो ये बनता है रे।
तो आपको आउटलाइन का खुद को पता होना चाहिए। मैंने बताया आप टेस्ट करवाइए अपने गार्जियन से, फिर इसके बाद क्या करना है कि उस आउटलाइन को दोबारा से हिंदी में ट्रांसलेट करना है। मैंने क्या बनाया, ये रे, ठीक है, ये क्या बनाया ले, ये क्या बनाया वे, ये क्या बनाया ये, सॉरी ये, ठीक है, ये क्या बनाया ले, ठीक है, ये क्या बनाया न, ये क्या बनाया के, ये क्या बनाया मैं, ये अपना ये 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 क्या बनाया स, ये क्या बनाया ठ, ये क्या बनाया ट, ये क्या बनाया त, ये क्या बनाया था मैंने च, ये क्या बनाया र। इस तरीके से आपको पहले प्रैक्टिस करानी, बढ़िया से प्रैक्टिस करानी है अच्छी तरीके से। जब ये आपकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाती है, फिर इसके बाद ये थर्ड क्लास का वीडियो देखना। उससे पहले आपको वो दोनों वीडियो, जो स्टार्टिंग की दोनों वीडियो, उससे अच्छे से प्रैक्टिस करनी। जब व्यंजन पूरी तरीके से आपको आ जाए, अच्छी तरीके से आ जाए, तब ही इस थर्ड वीडियो में जाना। क्योंकि देखिए बीच बीच में वीडियो देखेंगे तो आपका माइंड बिल्कुल कंफ्यूज हो जाएगा, यार ये क्या सर सिखा रहे हैं, क्या ये मेरे समझ में नहीं आएगा। इस तरीके से आपके दिमाग में बहुत सारे ख्याल आएंगे तो आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होंगे। हमें क्या करना है कि अब इसमें एक एक वीडियो को कम से कम एक एक हफ्ते की प्रैक्टिस कर देनी है। मैं वीडियो जल्दी जल्दी इसलिए डाल रहा हूँ कि मुझे अपने Meerut और दिल्ली के स्टूडेंट्स के लिए डिक्टेशन तक पहुँचना है और साथ के साथ नए स्टूडेंट्स के लिए कंप्लीट कोर्स भी पहुँचाना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि पहले इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है तभी अगली वीडियो पे जाना है। अब हमारी थर्ड वीडियो आ गई है, देख लेना है मोटा मोटा, मगर क्या है कि कोर्स को टाइम टू टाइम प्रैक्टिस करके जैसे बताता जा रहा हूँ वैसे ही प्रैक्टिस करके आगे पहुंचना है। तो ये I hope आपको समझ में आ गया होगा कि आपको आउटलाइन बनानी है और आउटलाइन के बाद टेस्ट में आपको उसे हिंदी में व्यंजन में ट्रांसलेट करना है। चलिए अब आगे बात करते हैं इस क्लास की। इसमें भी मैं आपको ज़रूर कुछ ना कुछ सिखा के जाऊंगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ जरा लाइंस खींच लेता हूँ जिससे कि आपको आसानी हो सीखने में, ठीक है। ये हमने लाइनिंग कर ली है, जैसे कॉपी में लाइनिंग होती है। अब मैं यहाँ पर कुछ याद रखना, कुछ वर्ड लिख रहा हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल लिख रहा हूँ तक, क्या है तक, ठीक है। एक वर्ड लिख रहा हूँ नम, एक रख रहा हूँ र, र, क, रख, एक लिख रहा हूँ मर, एक लिख रहा हूँ टर, ठीक है। अब देखो, अब हम इन व्यंजनों को जोड़ना सीखेंगे। मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि स्टेनो में जो लाइंस होती है उसकी दिशाओं की बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है। तो अब हमारा, मैंने बताया, फिर हमने क्या बताया, अगली वीडियो में हमने व्यंजन कंप्लीट करे और आपको मैंने बताया कि इतने अच्छे तरीके से आपको व्यंजन याद करने हैं कि आप कभी भी कोई भी व्यंजन आता है तो आपके दिमाग में आउटलाइन बन जानी चाहिए एक झटके के अंदर। तो हमारा तय हमारा कैसे बनता है, ये हमारा तय ऐसे बनता है और क्या हमारा कैसे बनता है, कैसे बनता है। तो मैंने आपको बताया था कि आउटलाइन की दिशाओं की बहुत ज्यादा वैल्यू होती है। अब हमें वर्ड कैसे लिखना है, अब हमारा ये लिखा हुआ है तक, क्या है तक। हाँ, अब इसमें एक नियम बस याद रखना है कि जहां से पहली व्यंजन की आउटलाइन खत्म हो वहीं से बिना पेंसिल उठाए आपको दूसरे व्यंजन की आउटलाइन उसी दिशा में बनाना है जिस दिशा में मैंने आपको सिखाया था। फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं कि जहां से आपकी पहले व्यंजन की आउटलाइन खत्म हो वहीं से बिना पेंसिल उठाए आपको दूसरे व्यंजन की आउटलाइन और उसी दिशा में बनाना है जिस दिशा में मैंने आपको सिखाया था। अब इसके बाद चाहे तो इसकी कॉपी की लाइनें कटे, नीचे जाए, ऊपर जाए, उससे आपको कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आपको सिर्फ उसी दिशा में बनाना है जैसा आपको मैंने सिखाया था। अगर वो नीचे से ऊपर जा रहा है तो ऊपर जाएगा, ऊपर से नीचे आ रहा है तो नीचे ही आएगा, आप उसमें चेंजेस नहीं कर सकते। आप सोचें कि यार चाहे ऐसे बनता है तो आपको क्या है कि ऐसे बना, अगर आपने ऐसी गड़बड़ करी तो आप जिंदगी में कभी स्टेनो ना तो सीख पाएंगे। और स्टेनो अगर लैंग्वेज टेढ़े मेढ़े अक्षर आपने बना भी दी आउटलाइन तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है भाई, क्योंकि आपको उसे ट्रांसलेट करना है। आप पढ़ भी तभी पाएंगे जब आप आउटलाइन सही तरीके से बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा त क तक लिखा था तो हम बता देते हैं। तो त हमारा ऐसे बनता है और क हमारा ऐसे बनता है। ये देखिए, ये हमारा बन गया त और क। अब इसे हम दोबारा से फॉर एग्जांपल हम इसे मिटा देते हैं। हमारे सामने ये आउटलाइन है, हमें पता है कि ऊपर से नीचे जो सीधी रेखा आ रही है और लाइट है रेखा, ये हमारा तय बनता है, तो तय बन गया, ठीक है। ये हमारी आड़े अक्षर में लेफ्ट से राइट जाती है तो ये हमारा क्या बनता है, तो हमारा ये क्या बन रहा है, दोनों जुड़े हुए हैं तो ये वर्ड आपस में जुड़े हुए, तो ये क्या बन गया, तय क्या तक। आपने दोबारा से ट्रांसलेट कर दिया। यही मैं सिखाना चाहता हूं कि कितना भी बड़ा शब्द हो, कितना भी वो हो, और अगर नीचे आउटलाइन जा रही है, लाइन काट रही है, उससे कोई मतलब नहीं है भाई। आपको सिर्फ क्या करना है कि जिस दिशा में मैंने आपको बनाना सिखाया था उसी ही दिशा में बनाना है। और याद रखना है जहां से पहली आउटलाइन खत्म वहीं से दूसरी स्टार्ट। क्लियर आपको तय क्या तक। दूसरा वर्ड लेते हैं, जैसे लिखा हुआ है नम, तो न मैं नम, आपको पता है न हमें इस तरीके से बनता है, क्लियर। मैं हमारा इस तरीके से बनता है। दोनों को आपस में सिर्फ क्या करना है, जोड़ना है, जहां से लास्ट खत्म वहीं से दूसरा स्टार्ट। तो ये हमारा न मैं नम, ठीक है, क्लियर। तो ये हमारा न मैं नम बन गया तुरंत। तो हमारा इसमें अब हम इसे मिटा लेते हैं तो भी हमारे लिए ट्रांसलेट करना आसान है, क्योंकि हमारा यहाँ से आधा चांद ही हमारे में आउटलाइन थी। आपको पता है कि आधा चांद ही इस तरीके की कोई कंप्लीट आउटलाइन नहीं थी हमारे व्यंजनों में। तो हमारा ये आधा न, ये जाहिर सी बात है यहाँ पर आधा व्यंजन होगा, तो ये हमारा व्यंजन क्या था, न। और ये वाली उल्टा चांद जब बन जाता है तो हमारा क्या बनता है, मैं।
तो हमारा न में नम। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, मैं एक एक वर्ड एक्सप्लेन कर रहा हूँ। अगर किसी को कोई भी प्रॉब्लम हो कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं मोबाइल नंबर भी डालूंगा, आप फ़ोन करके भी पूछ लेना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मेरे स्टूडेंट्स तो जाहिर सी बात है, मेरे पढ़ाने का तरीका वो जानते हैं कि इस तरीके से खुले दिमाग से और खुले तरीके से पढ़ाते हैं। कोई भी प्रॉब्लम लैंग्वेज में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो भी आप पूछ लेना, मैं उसे फिर प्रोफेशनल तरीके से समझा दूंगा। कोशिश तो करता हूँ, मगर थोड़ा बहुत देसी बना जाता तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप पूछ लेना अगर आपको लगता है कि और अच्छे तरीके से समझना है, ठीक है। न में नम, नम समझ में आ गया। नेक्स्ट वर्ड है रे के रख, ठीक है। तो ये हमारा रे और कै, ठीक है। अब हमारे पास कंफ्यूजन है कि रे हम कौन सा यूज करें। अभी आपके पास पूरी अपॉर्चुनिटी है कि आप जो दो तरीके की आउटलाइन बनती है दोनों तरीके की आप यूज कर सकते हैं। एक हमारा रे इस तरीके से बनता है, एक हमारा कै इस तरीके से बनता है, ठीक है। तो हमें कैसे बनाना रख, इसे मिटा लेता हूँ, रे और कै, ठीक है। ये हमारा बन गया रे कै रख, क्लियर। अब हमारा आगे एक और जो रे है वो इस तरीके से बनता है, रे और कै। तो अब इसे हम फिर से जोड़ लेते हैं, तो रे और कै, क्लियर। ये हमारा रख बन गया। अब आप इसे ट्रांसलेट दोबारा कर सकते हो। नीचे से हमारी आउटलाइन जाहिर सी बात है, अगर ऊपर से च बन रहा होता तो ऊपर से आता और नीचे आकर जुड़ता, तो यहाँ पर क्या बन रहा है, नीचे से जुड़ा तो हमें पता ही हमारा रे है, तो ये रे और ऊपर हमारी सीधी रेखा है तो ये हमारी कै, रख, क्लियर। इसके बाद आगे चलते हैं, ये वाला हमारा हमें पता है कि इस तरफ से आधा सर्कल बनता है वो हमारा रे होता है, तो ये हमारा रे हो गया और नीचे ये हमारा आड़ा अक्षर है, सीधा है, तो हमारा ये क्या हो गया, रख, क्लियर। आप इस तरीके से साथ के साथ ट्रांसलेट भी करें और साथ के साथ आपको आउटलाइन भी बनानी है। आउटलाइन के साथ साथ उसकी ट्रांसलेट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्लियर। तो ये हमारा रे के रख हो गया। आगे चलते हैं, मैं रे मर, तो ये मैं लिखा है रे लिखा है, तो मैं हमारा ऐसे बनता है, रे हमारा ऐसे बनता है, तो मैं रे मर, ठीक है। अगर हमें लिखना है लर, तो ले हमारा ऐसे बनता है, रे हमारा ऊपर बनता है, या फिर ले ऐसे बनता है और रे ऐसे बनता है, क्लियर। आपको सिर्फ नियम एक ही याद रखना है कि जहां से पहली आउटलाइन खत्म दूसरी वहां से स्टार्ट। अब वर्ड कितना होता है, अब ये मैंने आपको दो वर्डों की प्रैक्टिस करने के लिए बोला। अब इसके बाद हम चलते हैं तीन की तरफ। अब हमारा जैसा वर्ड आता है ता टा रे, तटर, क्या वर्ड है, त ट र, तटर। तो हमारा त ऐसे बनता है, ट ऐसे बनता है, रे ऐसे बनता है। तो वही हमें क्या बोलता है, आउटलाइन का नहीं देखना है कि कट रही है या कुछ भी हो। त हमारा ये है, ट हमारा ये है और रे हमारा ये है, त ट और रे, क्लियर। तो इस तरीके से आपको मेरे भाई दो वर्डों की, पहले दो वर्डों की प्रैक्टिस करनी है, दो शब्द, कोई भी ऐसे आपको अपने तरीके से दो शब्दों को जोड़ना है, जो दो व्यंजन है, दो व्यंजनों को जोड़कर उसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, जिससे कि आपकी प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा मजबूत हो सके। अगर आपकी ये मजबूत होगी तभी आप मात्राएं अच्छे से सीख पाएंगे, तभी आप स्वर अच्छे से सीख पाएंगे। ठीक है, तो इसके बाद जब दो वर्डों की 10 पेज की प्रैक्टिस हो जाए तब इसके बाद आगे तीन वर्डों की प्रैक्टिस करनी है। जैसे एक और एग्जांपल बता देता हूं, जैसे लिखना हमें रचक, रचक, तो ये हमारा र ऐसे बनता है, च ऐसे बनता है, क्या ऐसे बनता है, तो रचक, रचक। अब हमें पता है नीचे से हमारा ये स्टार्ट होता है तो आउटलाइन ऊपर की तरफ जाती है तो ये र होगा, ऊपर से नीचे आ रही है तो ये च होगा और ये हमारी क्या होगी। क्लियर? इस तरीके से तीन व्यंजनों को जोड़ना सीखना है। जब उसकी 10 पेज की प्रैक्टिस हो जाए तो चार व्यंजनों को अच्छे से जोड़ना सीखना है, फिर पांच व्यंजनों, पांच से छह व्यंजनों तक आपको 10-10 पेज की प्रैक्टिस करनी है। अगले वीडियो में सबसे पहले मैं आपकी टेस्ट लूंगा, आपको वर्ड बोलूंगा और आपको बहुत सारे बनाना सिखाऊंगा। फिर इसके बाद हम स्वर सीखेंगे। अब हमारी स्पीड बढ़ रही है, I hope आपको मज़ा आने लगेगा। यहाँ तक आपकी जब आउटलाइन आपको समझ में आने लगेंगी तब आपको असली स्टेनो सीखने का जुनून और मज़ा आने लगेगा। तो इसमें बहुत इंटरेस्ट आता है भाइयों, बहुत इंटरेस्ट आता है। बस आपको क्या है कि इंटरेस्ट लेना पड़ेगा। स्टार्टिंग की क्लास में थोड़ी सी बोरिंग लगती है, मगर जब आपको ये व्यंजन बनाना और शब्द बनाना आ जाएगा तब आप असली मज़ा सीखें, देखेंगे कि किस तरीके से करते हैं। क्योंकि बहुत सारे नाम आएंगे, बहुत सारे अपना नाम बनाना सीखोगे कि स्टेनो में कैसे लिखने हैं। आप अपने फादर्स का या मदर का या फिर अपने भाइयों का, दोस्तों का, सबका नाम बनाना सीखो, तब आपको कुछ लगेगा यार मैंने कुछ गेन करा है, कुछ नई ऐसी लैंग्वेज, एक ऐसी यूनिक लैंग्वेज आपको आती है जो आपके साथियों को नहीं आती है। तो आपको इस, इस प्रैक्टिस को फ्लुएंट तरीके से लगातार करना है। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा। और इनकी 10-10 पेज की आप प्रैक्टिस करेंगे तब मैं अगली वीडियो आपको लाऊंगा, उसमें आपको मैं मात्राएं और स्वर सिखाऊंगा। हमारे साथ बने रहिए। Meerut steno चैनल को उन बच्चों तक जरूर पहुंचाना जिनके पास स्टेनो सीखने के लिए कंप्लीट मनी प्रॉब्लम है। तो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं और आपको स्वर सिखाऊंगा। चलिए, धन्यवाद।